बसंत का मौसम चल रहा है और फूल खिले हुए हैं। बहुत ही अच्छा मौसम लग रहा है और हमारे लिए भी और हमारे plants के लिए भी। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, मैं भी अच्छी हूँ और एक नई वीडियो के साथ आपके सामने आई हूँ। फ्रेंड्स, बसंत का मौसम बहुत ही खूबसूरत मौसम होता है। देखिए, जो फ्लावर विंटर में फ्लावरिंग नहीं कर रहे थे वो इस मौसम में खिलने लगे हैं, क्योंकि ज़्यादा गर्मी नहीं है और ज़्यादा सर्दी भी नहीं है। तो हमारे जो फ्लावर है वो भी खुश हैं, उनको खिलने का मौका मिल गया है। जो विंटर के फ्लावर थे सर्दी के कारण से बहुत ज़्यादा नहीं खिल पाए थे, इस टाइम पे खिल रहे हैं और ये मई, अप्रैल, मई, जून तक थोड़ा फ्लावरिंग करेंगे। तो बहुत ही खूबसूरत मौसम होता है ये मौसम और हमारे लिए भी, हमारे प्लांट के लिए भी बहुत ही अच्छा मौसम है। तो इस टाइम पे देखिए बहुत सारे फूल खिल रहे हैं और बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं जिनकी हम कटिंग लगा सकते हैं और बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं जिनको हम पत्ते से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वही वैसे ही प्लांट मैं कुछ लेके आई हूँ आपके लिए। ये देखिए, ये स्नेक प्लांट हैं जिन जो कि दो वैरायटी में आता है, ड्रॉप और लॉन्ग वैरायटी। इसको हम एक पत्ते से ग्रो कर सकते हैं। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और Parmanent plants होता है और एयर प्यूरीफाइंग का काम करता है। ट्वेंटी फोर आवर्स आपको ऑक्सीजन देने वाला प्लांट है और देखने में भी बहुत खूबसूरत लगता है। तो इसको आप एक पत्ते से बड़ी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। आप आ, इसको नर्सरी से भी ला सकते हैं, आपके कोई जान पहचान के हैं उनकी वहाँ से पत्ती भी ला सकते हैं। पत्ती को कट करके आप जो है मिट्टी में दबा दीजिए, बहुत आसानी से ग्रो हो जाएगा। उसके बाद एक लांचो का प्लांट है जो कि परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है और विंटर में ज़्यादा फ्लावरिंग करता है और इसको भी आप एक पत्ती से ग्रो कर सकते हैं। अगर बहुत ज़्यादा गर्मी और बरसात में आप बचा लेते हैं तो ये हमारे Parmanent plants बन जाते हैं। तो आप इसको अपने घर में ऐड कर सकते हैं। इसमें बहुत सारे कलर्स होते हैं, single पीटल, डबल पीटल और हाइब्रिड और देसी दोनों वैरायटी में आता है और बहुत ही इजी ग्रोइंग होता है और पानी कम चाहिए होता है। और इसकी आपको थोड़ी सी गर्मी और बरसात में आपको ध्यान से इसकी केयर करनी पड़ती है। ये आपका Parmanent plants बन जाता है। उसको उसके बाद है सिंगोनियम। सिंगोनियम भी बहुत सारे कलर्स में आता है और ये भी बहुत हार्डी प्लांट होता है। इसको भी आप एक पत्ती से ग्रो कर सकते हैं। बहुत इजीली पत्ती से ये ग्रो हो जाता है। इसमें भी नॉट एरिया बनी रहती है। कहीं पर भी आप देखेंगे दीवार में भी ये चढ़ जाता है। आप इसको इंडोर भी रख सकते हैं, ये पानी में भी चल जाता है। तो बहुत ही इजी ग्रोइंग है। इसके बहुत सारे कलर्स भी आते हैं। आ, मेरे पास यही कलर है एक, तो आप कलर्स भी इसके ऐड कर सकते हैं। इस तरह से आप एक पत्ती भी लेते हैं तो थोड़ा सा मिट्टी में दबा दीजिए। बहुत हार्डी प्लांट होता है, पानी भी देने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। उसके बाद है ये मनी प्लांट जो कि घर में लगाना शुभ माना जाता है। इसको भी आप एक पत्ती से ग्रो कर सकते हैं। इसकी भी बहुत सारी वैरायटीज़, अलग अलग कलर्स होते हैं, तो उनको आप एक पत्ती से ही ग्रो करने वाले प्लांट होते हैं सभी। देखिए क्लांचो का जो प्लांट है मैंने पत्ती से ग्रो किए हुए हैं ये, और फ्लावरिंग हो रही है इनमें सभी। ये जो मैंने जितने भी यहाँ पे लगाए हैं ये पत्ती से ही ग्रो किए हुए क्लांचो हैं, तो इनमें सभी में फ्लावरिंग हो रही है। फ्रेंड्स, जो स्नेक प्लांट है उसमें थोड़ा टाइम लगता है पत्ती से ग्रो करने में, लेकिन आसानी से ग्रो हो जाता है। और ये पान है, पान का पत्ता जो घर में लगाना शुभ माना जाता है, इसको भी आप एक पत्ते से ग्रो कर सकते हैं। Not area से एक पत्ता तोड़ लीजिए और मिट्टी में दबा दीजिए। बहुत ही ईजी ग्रोइंग होता है, पानी बहुत कम देने की ज़रूरत होती है और इजीली ग्रो हो जाता है। और ये है स्पाइडर प्लांट, देखिए ये भी एक पत्ती से ग्रो होता है, इसको कहेंगे रनर कहेंगे तो एक इसका रनर कहीं पर भी गिर जाता है तो ये ग्रो होने लगता है। और स्पाइडर प्लांट जो है वो हैंगिंग बास्केट में बहुत ही खूबसूरत लगता है, इसकी आप टोपियार भी बना सकते हैं। और इसके दो कलर आते हैं, इसमें छोटा सा फूल भी आता है, एयर प्यूरीफाइंग का काम करता है और हमेशा आपके गार्डन में बना रहेगा। जहाँ पर आप रखेंगे वहीं पर ये जड़ें दूसरे पॉट में भी फैला देता है। तो मेरे घर में भी इस तरह से बहुत सारे प्लांट बन गए हैं, मैंने इनको निकाल के भी रखा हुआ है, पॉट खाली किए क्योंकि हर पॉट में स्पाइडर प्लांट फैल गए थे, तो इतने सारे पॉट तो हम एक प्लांट को दे नहीं सकते हैं, तो निकाल के भी रखे हुए हैं, ज़मीन में डाल दिए हैं कुछ। तो बहुत इजीली ग्रो हो जाता है, तो आप इसको अपने घर में लगा सकते हैं और केयर करने की भी ज़रूरत नहीं होती ज़्यादा, हार्डी प्लांट होता है। और ये है टर्टिल वाइन, देखिए ये भी जो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है और हैंगिंग बास्केट के ये प्लांट हैं। अगर आप हैंग ऊपर करेंगे तो नीचे अगर एक छोटी सी ब्रांच भी या पत्ता भी गिर जाएगा तो पूरा नीचे ये अपनी जड़ें बैठा लेता है, तो बहुत इजी ग्रोइंग होता है। ऐसे प्लांट जो होते हैं इनको पानी देने की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है और विंटर में ये थोड़ा डोरमेंसी में जाते हैं, लेकिन ये ख़राब नहीं होते हैं। वेंडिंग जो देखिए ये भी इस तरह का प्लांट है, अगर आप ऊपर लगाते हैं तो नीचे पूरा फैल जाता है, गिर एक पत्ता गिर जाए तो नीचे पूरा फैल जाएगा। मेरे यहाँ भी ऐसे ही हुआ है, बहुत इजीली पत्ते से ग्रो होते हैं। ट्रायंगल हार्ट जो है ये भी इस तरह का प्लांट है, बास्केट में लगाने वाला खूबसूरत प्लांट है। विंटर में थोड़ा सा ये ख़राब होने लगते हैं, जलने से लगते हैं, लेकिन जैसे ही विंटर ख़त्म होती है तो इनकी ग्रोथ शुरू हो जाती है। देखिए नई नई ग्रोथ शुरू हो गई है, तो यहीं पर से आप कट करके मिट्टी में दबा देंगे तो ये अपनी जड़ें फैला देते हैं। ये सारे सकुलेंट प्लांट हैं जो कि अपनी पत्ते से ग्रो कर सकते हैं। ये बेबी सनरोज़ है, बहुत हार्डी प्लांट होता है, इसमें फूल भी आता है और ये सदाबहार रहता है, कभी ख़राब नहीं होता है। और विंटर में ये फ्लावरिंग करता है, उसके बाद ये धीरे धीरे मतलब इसकी ग्रोथ जो होती है गर्मी और बरसात में कम होती है। गर्मी में तो पूरी फ्लावरिंग करता है, लेकिन बरसात में इसकी ग्रोथ कम हो जाती है और विंटर में फिर से ये ग्रो होने लगता है। और ये पान का पत्ता जो था वो उसको भी आप एक पत्ते से ग्रो कर सकते हैं। ये सकुलेंट वैरायटी के जितने भी प्लांट हैं, इचीवेरिया, ये सभी, इनको एक पत्ते से आप ग्रो कर सकते हैं। मैंने भी सारा जितना कलेक्शन है मेरे पास इचीवेरिया का और इतने ये सकुलेंट का, ये पत्तों से ग्रो किए वाले हैं सभी। एक इस तरह से आप एक पत्ती भी लेते हैं तो इसकी ग्रो होने लगती है। आप कहीं पर भी पत्ती डाल देंगे वहीं पर ये ग्रो होने लगता है और इस तरह से बहुत सारे प्लांट इसके बन जाते हैं। इस तरह से देखिए अपनी पत्ती आप नीचे रखेंगे मिट्टी में तो ये अपनी जड़ें इस तरह से फैला देता है।
ये देखिए पर पर्ल स्प्रिंग ऑफ़ पर्ल बोलते हैं इसको। ये भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। आ, मोती सा लग रहा है इसको प्लांट तो कोई कह भी नहीं सकता। बहुत ही खूबसूरत होता है हैंगिंग बास्केट में बहुत खूबसूरत लगता है। इसका एक मोती कहीं पे गिर जाता है या आप कहीं रख देंगे तो इसमें रूट्स निकल आती हैं क्योंकि जितने भी सकुलेंट हैं वो ऐसे ही ग्रो हो जाते हैं। इन सकुलेंट को पानी की बहुत कम ज़रूरत होती है। इनके लिए जब आप मिट्टी बनाएँ सभी प्लांट के लिए तो वेल ड्रेन मिट्टी बनानी है, नहीं तो ये अगर मिट्टी रुक जाती है इनके पॉट में तो ये ख़राब होने लगते हैं। अदरवाइज़ ये ख़राब नहीं होंगे। ये पर्पल हार्ट देखिए, इसमें एक छोटा सा फ्लावर भी आता है और बहुत ही खूबसूरत लगता है। पत्तियाँ इसकी जो होती हैं वो पर्पल कलर की होती हैं और इसमें एक पर्पल फूल भी आता है। तो बहुत ही खूबसूरत होता है, पत्ते से ग्रो होने वाले ये प्लांट हैं। ये देखिए ब्रह्म कमल, ये मेरी मैंने पत्ती से लगाया था, यही इसका मदर प्लांट है। उसके बाद इतने सारे पत्ते इसमें नए नए आ गए हैं, इसमें फूल आता है, बहुत ही खूबसूरत। इसको शुभ माना जाता है अपने घर में लगाना। इसका फ्लावर जो होता है काफ़ी दिन बाद आता है, लेकिन आता ज़रूर है इसमें। देखिए इस तरह से आपको आधा पत्ता भी मिल जाए, पत्ते का एक टुकड़ा भी मिल जाता है तो आप इसको ग्रो कर सकते हैं इस तरह से। तो मेरे भी पत्ते से ही ग्रो किए वाले सभी प्लांट हैं ये ब्रह्म कमल के। तो इसकी ये ऐसे लंबाई में बढ़ता है, थोड़ा सपोर्ट देना पड़ता है इसको। और ये है कैक्टस, देखिए कैक्टस भी जितने होते हैं ये सभी कैक्टस एक छोटे से पत्ते से ही कहेंगे इसको। ये इसका जो आप ये देख रहे हैं ना, इसको क्या बोलेंगे, पत्ता ही बोलेंगे। तो ये कहीं पर भी गिर जाता है तो ये ग्रो होना शुरू हो जाता है। तो इस तरह से आप इनको अलग अलग कर सकते हैं और बहुत सारे बना सकते हैं। हैंगिंग बास्केट में ये बहुत खूबसूरत लगता है। इस तरह से ये देखिए, ये ये भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है, जेट प्लांट जो है घर में लगाना शुभ माना जाता है और पत्ते से ग्रो होने वाला हार्डी प्लांट है, पानी बहुत कम माँगता है और टोपियारी बहुत सारी बन सकती हैं। एक छोटे से पत्ते से कटिंग से आप इसको हज़ारों प्लांट बना सकते हैं फ्रेंड्स। और मैंने भी इस तरह से अपने जेट का कलेक्शन बनाया है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर एक नई वीडियो के साथ मिलूँगी, तब तक बाय बाय, thank.